हेलो इस्टुडेंट्स कैसे हैं आप सभी लोग उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग काफी अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे मेरा नाम है शिवंगोतम और मैं आज एक सब्जेक्ट या आपका है एक कोर्स आपके साथ स्टार्ट करने वाला हूँ जिसका नाम है इंजिनिरिंग मट्रियल्स तो ये पूरे में आपका सीरीज मनलब चलेगा आपका पूरा कोर्स कंप्लीट कराऊँगा खाफी सारे कियो हमें ये सब्जेक्ट पढ़ना जरूरी है और इस सब्जेक्ट की क्या इंपोर्टेंस है हमारी लाइफ में वह भी हम जानेंगे और किस किस तरीके से हमें मट्रियल्स लेट करना चाहिए और मट्रियल की जो प्रोपरटी होती है वो आपकी किन-किन चीज़ों पर और इन materials की properties किन किन चीज़ों पर depend करती है वो सारी चीज़ें हम देखेंगे आपके इस course में जिसका नाम है engineering materials ठीक है यहाँ पर मेरा contact information दे रखा है ठीक है किसी भी student को अगर doubt आता है lecture देखने के बाद तो सबसे पहले आपको क्या करना है lecture पूरा देखिए ध्यान से समझिए अगर कोई doubt आता है तो आप उसे comment box में लिखिए मैं आपका doubt consider करूँगा और उसको next video में आपको detailed explanation कर दूँगा अगर फिर भी आपको कोई query है या उससे अलग से कुछ पूछना है तो आप मुझे personally mail कर सकते हैं मैं आपका query को solve कर दूँगा तो चलिए start करते हैं आज के इस करेंगे सारी चीने discuss करेंगे और इसमें मैं आपको आज के lecture में बताऊँगा आपको engineering materials का introduction और इसका historical perspective क्या है और इसकी हमारी life में क्या importance है यह सारी बाते में करूँगा आपके साथ आज के इस lecture में तो चलिए lecture 1 को start करते हैं जो कि हमारा introduction lecture तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि हम topics क्या-क्या cover करेंगे इस course में पूरे course में हम क्या-क्या topics पढ़ने वाले हैं वो सारी बाते में पहले कर लेते हैं तो पूरे course में आपके क्या है पूरे course को divide कर दिया गया है आपका five units में और हर units में आपके क्या है कुछ सब topics हैं उनको हम cover करेंगे एक एक करके तो देख लेते हैं कि हमारे क्या-क्या topics है total five units आपकी क्या-क्या है और हमें क्या-क्या पढ़ना है तो आप यहां देख सकते हैं सबसे पहला जो आपका है हम देखेंगे unit 1 जैसा कि मैंने आपको बताया कि पांच unit में आपका डिवाइट किया गया है पूरा course तो unit 1 की अगर बात कर लेते हैं तो unit 1 में आपका है crystalline nature of solids solids का crystalline nature क्या है क्यों पढ़ेंगे इसमें यह भी बताऊंगा मैं आपको जब एक जैसे हम आपके topics लेते हैंगे जैसे नई unit start होती जाएगी मैं आपको इसकी importance बताऊंगा कि हम यह क्यों पढ़ रहे हैं क्यों कि कोई भी चीज हम start करते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि वो चीज हम क्यों पढ़ रहे हैं और उसका क्या use है हमारी life में तो क्या होता है जब हम यह चीज समझ जाते हैं तो ह सबसे पहले हमें क्या पता होना चाहिए कि हम पढ़त होने हैं तो पहले देख लेते हैं कि हम unit 1 में क्या पढ़ेंगे unit 1 में हम पढ़ेंगे crystalline nature of solids जिसमें आपका क्या क्या पढ़ेंगे atomic bonding bonding in materials properties dependent on bonding कि आपकी bonding के basis पर आपकी material की properties कैसे कैसे बदल जाती है आपका ionic bond है तो क् properties होंगी hydrogen bond है metallic bond है कोई भी bonding आपका बन रहा है तो उन basis पर material की क्या क्या properties होती है यह सारी बात हम जानेंगे atomic bonding वाले session में उसके बाद हम start करेंगे किस्टेलोग्राफी किस्टेलोग्राफी में हम बात करते है material के आपके structure के अंदर आपके जो atoms हैं वो किस तरीके से arrangement है ठीक है उनकी geometry की बात करेंगे cubic systems की बात करेंगे different types of cubic systems पढ़ेंगे हम और क्या बात है कि आपके जो atoms है वो particular plane में कैसे arrange है आपके उनकी planar density उनकी linear density उनका हम क्या कहते हैं आपका volumetric density यह सारी चीजें हम जानेंगे unit 1 में ठीक है unit 1 में भी आप देखोगे तो दो पार्ट में divide कर रखाए ठीक है पहला आपका पार्ट यह है दूसरा पार्ट है आपका imperfections in crystals तो आपका unit 1 में designation of planes and direction किसी भी plane को naming कैसे की जाती है direction कैसे की जाता है direction की naming कैसे की जाती है जिसको Miller indices की help से बताते हैं तो वह भी हम जानेंगे और यह जो topic है Miller indices वाला जो कि हम इसमें पढ़ेंगे वह आपका सबसे ज़्यादा important है पार्ट 2 जो है आपका unit 1 का वो है imperfection in crystal कि आपके crystal में क्या-क्या आपकी कमिया हो सकती imperfections मतलब क्या-क्या उसमें खामिया है ठीक है उसकी जो कमिया है और जो उसके में imperfections हैं उनकी वज़े से आपकी material की properties कैसे बदल रही है क्या वो imperfection जो material में present है वो मेरे लिए या किसी भी engineer के लिए आपका फायदे मंद है या फिर वो नुकसान दायक है या तो मुझे benefit पहुचाएगा या तो उस imperfection की वज़े से मुझे क्या मिलेंगी property अच्छी मिलेंगी या उस imperfection की वज़े से आपको क्या होगा property अच्छी नहीं मिलेंगी तो यह सारी बात हम करेंगी unit 1 में imperfections वाला जो topic है आपका यह काफी जादा important है इसमें आपको काफी अच्छे से पढ़ाऊंगा point defects भी पढ़ाऊंगा line defects भी पढ़ाऊंगा surface defects and bulk defects अगर आप कहें कि इन सारे topics में से जो आपका imperfection crystal है point defect line defect सबसे जादा important कौन सा है तो वो है आपका line defect जिसमें आपका edge dislocations and skew dislocations आत पर आपकी क्या कुछ properties कम हो जाएंगी वह मैं आपको पढ़ाऊंगा तब बताऊंगा ठीक है तो unit 1 में हम यह सारी चीज़ें देखने वाले है unit 2 में मैं आपको क्या बताऊंगा unit 2 में हम पढ़ेंगे alloy formation के बार में कि alloy form कैसे किये जाते हैं alloy क्या होता है कि आपका किसी भी दो आपके materials को elements को हमने मिलाया और हमें तीसरा कोई आपका material मिल गया तो उस जो तीसरा material मिला है उसकी properties मेरी क्या होंगी ठीक है intermetallic compounds के बार में पढ़ेंगे और आपका important है human rotary rules for the formation of ideal solutions या ध्यान दीजिएगा साफ लिखा हुआ है human rotary rules for formation of ideal solid solutions यानि यह जो rules है आपके यह मैं कहा हूँ यह जो guidelines है human rotary की कि किसके लिए आपके अगर मुझे ideal solutions बनाना है तो दो materials जिनको मैं आपस में mix कर रहा हूं उनको क्या-क्या guidelines follow करनी चाहिए जिससे की मेरा क्या बन जाए एक ideal solid solutions बन जाए तो उनके लिए क्या है आपके human rotary rules है इसके बाद आपका आता है हम पढ़ेंगे simple phase diagrams कभी M tapa ब में doashền जांए के was Doora। को i ifय विए अगर आपको कभी offense डिया जाए तो आप उससे क्या-kया इंफॉन ले सकते हैं ठीक है किसे स्थीर्फपमीね सब्होंट कर सकते हैं के अपके आप पाद है चैने का इंपका बैनेरी ऐसी डाग्राम हैirus पर लेकिए उन को ज्यादा important है आपका जो यहां लिखा हुआ है iron iron carbon equilibrium diagram बहुत important है क्यों कि steel आपका इसी diagram में आता है और steel जैसा कि आप सभी को पता है काफी important और काफी महत्पूर्ड आपका क्या है engineering material है तो iron iron carbon phase diagram को मैं आपको काफी अच्छे से बताने वाला हूं आपको मज़ा आ जाएगा पढ़के एक बार आप सीख गए तो आप कभी नहीं बूलेंगे ठीक है उसके बाद हम पढ़ेंगे non equilibrium cooling को हम बोलते हैं हमें heat treatment of steels क्यों किया जाता है heat treatment क्या होता है heat treatment कितने types के heat treatment होते हैं ठीक है और basically किसका देखने steels का तो हम आपको बताएंगे heat treatment of steels जिसके आपको idea लग जाएगा कि heat treatment करने पर material की properties कैसे कैसे बदलती है अब आप लोग सभी कह रहे होंगे कि sir आप बार बार एक ही बात बोल रहे हो कि कोई भी चीज आप बता रहे हो कि इससे आपकी material की properties कैसे बदलती है यह मैं आपको क्यों बोलना हूं क्योंकि सारी कहानी जो है आपकी मुझे पता है कहा कहा आपको डाउट आ रहा होगा मैं सारे डाउट क्लियर कर दूगा क्योंकि material की जो भी आपकी हम material यूज कर रहे है मैं उस material किस basis पर select करूँगा material की properties पर तो सबसे important चीज क्या है मुझे material की properties पता होनी चाहिए और उन properties पर किस की चीज का effect हो रहा है civ कूलंग का effect हो रहा है litigation का effect हो रहा है आपका processing का effect और तो वह सारी चीज addition में देखनी है और वही चीज़एं हमें क्याकर्नी इस कोर्स में पड़नी है तो आपको unit 1 और Unit 2 का pouża समझ में आ अगई होगा कि हम unit 1 और Unit 2 में क्या-kya पढ़ने वाले हैं चलिए आगए चलते हैं चीनियों पर material की electrical properties depend करती है और कैसे उन properties को improve किया जा सकता है अगर हमें अच्छी प्रोपर्टी अच्छी प्रोपर्टी नहीं मिल नहीं है तो हम बात करेंगे electrical conduction में क्या क्या आपके topics होंगे classical models होगा band model होगा conductivity का ठीक है energy band के basis पर आपके कैसे कैसे classify किया गया है वो मैं आपको बताऊंगा electrical के बारे में बात करूंगा और आपका में बात करेंगे इसमें आपका क्या है देखिए आप देख सकते हैं सभी स्टुडेंट यूनिट थीक हो आपके मैं कहूं तीन topics में आपका तीन सब topics में classify किया गया है एक आपका electrical properties वाला हो गया जिसमें हम band theory पढ़ेंगे और उसका classification के बारे में क्या होते हैं super conductors क्यों इतना ज्यादा use हो रहा है क्या importance है हमारी life में इसारी बात करेंगे कितने types क्यों होते हैं soft superconductor hard superconductors क्या होते है critical temperature क्या है आपका critical field क्या है आपका and आपका critical current density क्या है इनकी properties क्या है applications क्या है सारी बात हम करेंगे superconductivity वाले topics में और unit 3 का आपका next जो आपका आता है topic वो है semi conducting materials क्या होते है semi conducting materials वही same क्या importance है कितने types के होते है आपके compound semiconductors क्या है elemental semi conductors क्या है organic semi conductors क्या है आपके semi conductors को purify कैसे किया जाता है आपका उनकी doping कैसे की जाती है यह सारी बात हम करेंगे semi conducting materials में अगर आप देखोगे तो कुछ मैंने semi conducting materials की videos या आपको lectures मैंने क्या कर रखे है already upload कर रखे है तो जब हम आपका course को पढ़ेंगे और जब हम semi conducting materials में आएंगे तो मैं वह वाला आपके video skip कर दूँगा वह आपको कहां से देखने पढ़ेंगे जो already आपको upload है same वही है आपको topic में cover कर चुका हूँ semi conducting materials का तो आप वहाँ से उसको cover कर सकते हैं तो इसके आपके lectures पढ़े हूँ है semi conducting materials के lectures आपके पढ़े हूँ है आपके playlist में engineering materials का playlist होगा वहाँ पर आप जाएगा आपको मिल जाएंगे सारे lectures इसके और unit 4 में हम पढ़ने आले हैं dialectics materials ठीक है क्या होते है dialectic materials क्या होता है polarization ठीक है आपका ferroelectricity क्या होता है dialectic materials के uses क्या है आपका polarization क्या होता है hall effect क्या होता है यह सारी बाते मैं आपका करूँगा unit 4 में और unit 4 के भी मैंने आपके already lectures upload कर चुका हूँ dialectics के ऊपर जिसमें केवल आपके क्या topics रह गए है ferroelectricity and piezoelectricity वाले topic रह गए है मैं आगे जब आपका इस unit पर आऊँगा तो केवल ferroelectricity and piezoelectricity के lectures upload कर दूँगा बाकी आपके lectures already available है semi conducting materials के और आपके dialectic materials के और unit 5 जो कि आपकी last unit है जिसमें हम बात करने वाले हैं आपका सबसे important चीज़ सबसे मज़ेदार चीज़ आपके magnetic properties of material इस unit में आपको मज़ा आजागा इसमें हम पूरी बात करेंगे magnetic properties के बारे में ठीक है पूरा मैं आपको बताऊंगा detail में कैसे कैसे आपका magnetism की कहानी start हुई कैसे कैसे आपको magnetic materials मिले अब हम कौन से magnetic materials use कर रहे हैं कहां पर use कर रहे हैं इंपूर्टेंट हम पढ़ेंगे आपके diamagnetic materials के बारे में paramagnetic materials ferromagnetism 20 लोग यहाँ पर आपका एक और एस आएगा 20 फिल्ड के बारे में पढ़ेंगे magnetic domains क्या होती है ठीक है magnetic field का electric field का आपका क्या effect पढ़ता है ठीक है material पर सारी बात हम जेखेंगे antiferromagnetism ferromagnetism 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 magnetostrictions ठीक है सारी बात करने वाले है unit 5 में unit 5 में ही दूसरा जो सब topic है आपका optical properties optical properties में हम basically पढ़ने वाले हैं lasers के बारे में किस mechanisms पर आपकी laser work करती है ठीक है उनका working principle क्या होता है क्या होता है population inversion ठीक है क्या होता है आपका stimulated emission ठीक है यह सारी हम बात हैं करेंगे आपकी optical properties में lasers कैसे बना जाती है कितने types की होती है यह पूरी बात करने वाले हम unit 5 के topic number 2 जिसका नेम है optical properties of material और कैसे आपकी optical properties आती है material के अंदर laser से जो आप में light मिलती है कैसे निकलती है आपकी ठीक है सारी बाते करेंगे आपको पढ़के मज़ा आ जाएगा अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे और सुनेंगे तो आपको पूरे session में पूरे course में आपको क्या आएगा काफी को सीखने को मिलेगा और आपको अच्छा लेगा कि हाँ हमें engineering materials के बारे में पता चला और क्यों इसकी importance क्या है क्यों जरूरी है पढ़ना वो मैं आपको बताने वाला हूं तो उमीद करता हूं आप सभी students को पूरा syllabus समझ में आ गया होगा आप क्या कर सकते हैं syllabus का आप यहां से screenshot ले सकते हैं यहां देख लीजिए यह आपके unit 1 & unit 2 यह आपकी unit 3, unit 4 & unit 3 सभी students को syllabus पूरा complete समझ में आ गया होगा अगर फिर भी कोई doubt है तो आप पूछ लीजिएगा मैं आपको बता दूगा ठीक है doubt वैसे आना नहीं चाहिए syllabus केवल अभी समझाया है कि क्या-क्या हम पढ़ने वाले हैं पूरे course में यह बात कर लेते हैं क्योंकि कुछ student कूछते हैं कि सर्जी हमें पढ़ना क्या है ठीक है हमने आपने यह तो बता दिया कि पढ़ना क्या है क्या-क्या हम topics पढ़ेंगे वैसे तो मैं सारी चीजें आपको कवर करूंगो lectures में अगर फिर भी किसी भी student के मन में आता है कि हमें books पढ़नी है books refer करनी है तो आपको कौन-कौन सी books पढ़नी चाहिए वह मैं आपको यहां पर बताने वाला हूँ ठीक है तो कोई भी student अगर चाहता है बुक से पढ़ना और लुझे को इन टोपिक्स को बुक से और कर सकते हैं कि यहां पर आप देख सकते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं आपको books के नेम देखने हैंreno नमबर पर आपको वी रागवन एंड सेकंड नमबर पर आपको जो बुक दिख रही है वो है आपकी विलियम कैलिस्टर तो यह जो बुक हैं आपकी दौनों बुक वी रागवन वी रागवन एंड वी रागवन एंड विलियम केलिस्टर यह मैं सजेस्ट करूँगा अगर आपको यूनिट नमबर वन एंड यूनिट नमबर टू आपको कवर करनी है तो आप इन दोनों बुक से करिए आपको काफी अच्छी clarity मिल जाएगी ठीक है बाकी की आप यह कहेंगी बाकी यूनिट के topics नहीं मिलेंगे तो आपको बाकी यूनिट के topics मिल जाएगे ऐसी बात नहीं है विलियम केलिस्टर में आपको यूनिट 3 के भी topic मिल जाएगे ठीक है यूनिट 4 के भी मिल जाएंगे और यूनिट 5 के भी मिल जाएंगे ठीक है ये तीनों मिल जाएंगे लेकिन अगर आपको अच्छे से समझने है अच्छे समझने है तो आप प्रफर करिए ये last वाली बुक ठीक है जिसका नाम है आपका डेकर की बुक है electrical engineering materials जिसमें आपको बताऊंगे जरुवत पढ़ेगी नहीं आपके लेक्चर देखिए सारी चेंस समझ में आएंगे अगर फिर भी मन कर रहा है तो आप इन तीन यूनिट के लिए ये वाली प्रफर कर सकते हैं बाकि आपके यह तीनों यूनिट विलियम कैलिस्टर में मिल जाएंगी अ अगर किसी बीस्टूनेंट को नहीं मिलता है तो मुझे कमेंड लिख दीजिएगा मैं आपको क्या करूंगा उनका लिंक प्रोवाइट करा दूंगा आप वहां से क्या कर सकते हैं बुक्स को डाउनलोड कर सकते हैं और आप अपने इस्टड़ी कर सकते हैं एक समझ में आ ग से topic cover करने हैं तो हम आज का lecture start करेंगे तो हम आज का lecture start करने वाले हैं इसका lecture number one जिसमें मैं आपको introduction बता हूँगा और आपको बताने वाला हूँ कि क्यों जरूरी है आपका ये engineering materials subject को पढ़ना या मैं कहूं इसका दूसरा नम material science को जरूरी होता है material science को पढ़ना इसकी क्या importance है अगर हमें materials की knowledge नहीं होती तो क्या होता अगर हमें materials की इतनी knowledge है तो क्या हो रहा है कैसे materials में हमारी life को change कर दिया क्या importance है इनकी क्या अभी और भी materials आएंगे क्या materials का आना अर्ण का आपका जो invention है आपके development आपका चलता रहेगा कैसे materials आ रहे हैं आपके सारी बाते करेंगे ठीक है तो आपको आज की इस lecture में पता चल जाएगा कि इनकी importance क्या है तो चलिए start करते हैं स्टार्ट करने से पहले मैं आपको क्या बताऊंगा कुछ images देखाऊंगा जिससे आपको पूरा clear हो जाएगा आप images देखके ही आप समझेंगे की materials की importance क्या है तो सबसे पहले क्या करना है द्यान से इन images को देखिए सबसे पहले आता है आपका कि how is our life with materials अब हम जो अभी life जी रही है ठीक है अभी आप जहां पर भी बैठके आप lecture देख रहे हो या सुन रहे हो ठीक है आप अपने चारों और पास देखिए आप जब अपने रूम में चारों और पास देखोगे आपको काफी आपको धिख़ाई देंगे पूरा का पूरा रूम का किसी मटेयल के साथ कहसी है उसकी कुछश इमइस देखिए सबसे पहले देख लीजिए यह है आपका ताजमेल जो कि आज से 400 लगवक 400 साल पहले बनाया गया था और इतना अच्छा से 200 साल पहले उस मटीरियल को किया था ताजमेल बनाने के लिए जो कि आपका क्या है अभी उद्या ख़ड़ा हुआ है तो क्या है आप देखिय ल anth आपको देखके समझ मार आ रहा होगा यह जो भी चीजें आपकी किसी नहीं किसी मैटेर से बनी होई है और किस परपस के लिए यूज हो रही है आपकी यह कार है पहले कि बुलक काॉ बुलक काट से पहले की भी बात करो लोग क्या यूज करते थे पराणे जहांöyle आट हरे अलेफंब्ट Advance लेकिन वहाते है आप लिबिघनिंग अपके झालेंज है वूइए हूई जय हमारा मैंड जैसे-जैसे घड़ रो हमें क्या बताएं हम यह हमारी पूरा कर सकता और उसके बैसे कार बना दिया हैakah आप सभी को समझ मा रहा होगा की मट्रल की इमकोटेंस क्या है चीक है एरोपले न कहां होता है है अपका ये में और मैं जाता है तो तो आपकी महापर क्या होता एयर रेजिस्टेंस हुआ काफी सारी चीज़ें होती है ठीक है तो हमें ऐसा मट्रीयल सेलेट करना होता अपने अब्जेट के लिए जो कि हमारी क्या हो नीड्स को पूरा कर सके ठीक है आगे इमेज देख लीजिए यह आपका अच्छा सा घर आप का यह बना हुआ है ठीक है तो यह क्या है आपका यह भी किसने किसी मट्री यह क्या है हमारी लाइफ जो अभी हम लाइफ देखते हैं विद मट्रीयल्स तो आपको समझ में आ रहा होगा कि हमारी मट्रीयल्स ने हमारी लाइफ को किस तरीके से इंपैट किया है कैसे हमारी ल uso करेंगे तो अमारी water में हमारी नीड होता है इसे मतेंस दिविए जो की आम होते हैं और आपके क्या सिप्स बना है हमने क्या बना छिए स्प्स बना ए थे कि यह यहां पर क्या हुआ अपनी नीड के recording हमें कैसी आवज सकता दी हमें किन किन चीनों की जडरुत पड़ी आदमी का मायंड human being का मायंड क्या हुआ उसने सोचा thinking करी और उसने क्या करा उन materials को खोज निकाला और उन materials से उसने बनाए अपनी जडरुत के अनुसार objects जिनको हम आजकल यूज करते हैं यहां देखीजिए यह भी आपकी लाइफ है materials अभिले लोंगे तो इस तरीकी की life आप नहीं जी सकते हैं बहुत से बस्ते खुस हो गए होंगे कोई बात नहीं सब लोग ऐसी जीना चाते हैं हर कोई चाता है कि मेरी अच्छी सी लाइफ हो मैं अच्छे से जी हूँ काफी सारी सुवधाय हो मेरे किसी चीज की कमी नहीं हूँ ठीक है हर कोई आपका स्पेस में क्या है कैसे पहुचा जाए स्पेस में चलो इस पेस में आपको चंदरमां दिखाई देरहें आपको और इसे बोडिस दिखाई देरही है तो का मिंट काम करा की उपर कैसे पहुंचाय है अब ँपर जा रहे रहे हैं तो अब आई से मट्रियल्स सच्ण होगी यहां वहां की सब्सक्राइब कर दो तो पर खराब न 2 शाहिए ह Chron कैसे मतलब से तूट गया क्या मतलब रहा उसका कोई मतलब नहीं रहा तो हमने क्या करा मैं वह एक्सऽ कर रहे हैं समझ में आ रहा हुआ सब्सक्राइब को सुनिये केवल आख बंद करके और देखना है इमेज जहां पर आ रहे हैं वहाँ पर देखिए आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी और एक बार आपने द्यान से सुलिया तो आपको दुवारा लेक्टर देखने की ही जरूत नहीं पड़ेगी आपको य सबसे बड़ा ऑब्जेक्ट जो अब तक हमने भेजा है सैटलाइट हुए जैसे टीक है इसपेसक्राफ हुए रॉकेट हुए अगर मैं बात करता हूं इस पेस में ने सबसे बड़ा जो ऑब्जेक्ट बनाया है सबसे अब का वह यह इसका नाम क्या है आई इस ठीक है इस क्या है आपका इंटरनेशनल आपका स्पेस इस्टेशन ठीक है क्या है यह चीज़ कि अगर आपका क्या है कि आपके एस्ट्रोनोमस हुआ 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 अगर वह इस पेस में जा रहा है तो इस पेस में रहेगा कहां क्या हमेशा आपका इस रॉकेट में य रिसर्च कर सकें तो आप यहां पर देख सकते हैं यह आपके क्या लगई हूँ है यह यह लगई हूं यह आपके सोलर पैनल्स हैं आपके यह एनर्जी आपके लेते हैं यहां से पावर इसको पूरे को मिलती है ठीक है कहां पर है आपका लो अर्थ ऑर्बिट तो ज्यादा डेफ्ट में जाएंगे कि इंपोर्टेंस क्या है मट्रियल की आपको फील आ रहा होगा आप जैसे ऐसे देखते जा पर इन इमेज इसको देखके आपको मजा आ रहा होगा कि हां कुछ ना कुछ इंपोर्टेंस तो है मट्रियल की कुछ ना कुछ तो यह माहिने रखते है हमारी लाइफ में आगे चलते हैं यह देख लीजिए यह देख लीजिए रोबोट बेस डैक इस पर आरे वासर जी यह लगा हुआ है जो भी इनमें आपके सर्केट लगे हुए हैं जातर बने हुए सेमी कंड़क्टर से एक सिंपल से एक्जामपल दे रहा हूँ आपको समझ में आ गया होगा सेमी कंड़क्टर की इम्पोर्टेंस क्या है उनकी एपलीकिशन का है आप खुदी इतने कैपेवल ह यह क्या चीज है और कैसे इसने human life को आपका बदल के लग दिया ठीक है और आगे आने वाले आज से 40 से 50 सार अगर आप देखोगे तो पूरी की पूरी लाइफ ही आपकी चेंज हो जाएगी पूरी की पूरी लाइफ चेंज क्यों हो जाएगी क्योंकि आपके 5G आएगा 6G अभी तो मैं आपको यहां पर पढ़ा रहा हूं लिखके पढ़ा रहा हूं अभी मैं आपको लिखकर पढ़ा रहा हूं आपको यहां पर लेक्टर रिकॉर्ड करके पढ़ा रहा हूं आपको लेकिन जब आपकी और टेक्नोलोजी आएगी तो हम क्या कर सकते हैं आपस में कि 3D image बन जाया करेंगी हम एक दूसरे बात करेंगे इंट्रेट करेंगे हमारी 3D image बन जाया करेंगी तो सारी के सारी क्या है future technology है जैसे हमें लग रहा है कि हम अपने आपको कि सारी चीज़ें आ क्यों नहीं है यह सारी चीज़ें इसलिए आ रही है क्योंकि human being अपना देखना च सकता हूं कि एक अच्छी लाइब जीज़ें सकता हूं कि इन सभी चीज़ की वैसे क्या हो रहा है इन चीज़ों की जरुद पड़ी और इनके लिए हमें क्या करना पड़ेगा इनके लिए हमें materials चाहिए होंगे यह सारी चीज़ें किसी materials से ही तो बनी हुई है आपकी तो मह आपके chemicals हो गए ऐसे chemicals हैं आपको प्रपरटीज होनी कि हम chemicals आपको खराब ना हो ब्लास्ट पर हम क्या करेंगे material का selection करेंगे यहाँ पर भी आपको समझ में आ गया हो कि material की हमारी क्या importance है हर field में x y z कोई भी field ले लिजी आप material हमारी life में importance रखते हैं clear हो गया सभी student को यहां देख लीजिए computer आप अपना lecture देख ले हो mobile हो गया आपका tablet हो गया mobile हो गया smartphone हो गया ठीक है आप सभी लोगों को बताने की जरूद नहीं है यह सारे के सारे जितनी भी प्रोड़क्ट ने किसी material के आपके बने हुए हैं और उन material को select कैसे किया गया है उनकी properties के basis पर ठीक हमें क्या करना है यह समझ में आ रहा होगा आपको अब आप समझते जा रहे होंगे कि हां material की importance है और material को में उनकी properties के basis पर select कर रहा हूं यानि कि material की properties भी किसी ना किसी चीज़ों पर depend करनी होंगी तो मुझे वो चीज़ें पता होने चीज़े कि कि किस material की क्या properties है और वो properties किस चीज़ पर depend कर रही है यही तो आपका engineering materials का खेल है engineering materials में यही चीज़ तो हमें पढ़नी है material science बोलूं या engineering materials बोलूं यही चीज़ तो हमें जाननी है कि क्या property है और यह properties किस की चीज़ों पर depend कर रही है कैसे आपकी material की properties बदल जाती है किन-किन चीज़ों के basis पर वो सारी हम जानेंगे इसमें इंपोर्टेंस समझ में आ रहा है सब्चेक्ट का आप सभी लोगों को कि material science का engineering materials का importance क्या है clear हो गया होगा आर देख लिए पीछे देखा चुका था आपको वैसे भी कि देख लिए day to day life की आपकी क्या है आपकी छोटी छोटी चीज़ें हैं ठीक है आपको लगता है कि ध्यान भी नहीं देते होंगे लेकिन यह क्या है हमारी day to day life में बहुत ज्यादा important importance रगती है बहुत ज्यादा important चीज़ें आपकी सीजर हो गया नोटबुक हो गया पेपर्स हो गया ठीक है एंवलप हो गया क्लिपोड हो गया कंप्यूटर हो गया मॉनिटर हो गया पैन हो गया हर चीज आपकी क्या है मुझे जैसी नीड जरूद पड़ी जैसी मुझे आवश्च रखता पड़ी वैसा material मैंने select किया और अपना product बना दिया clear हो गया यहां देख सकते हैं आप ठीक है monitor है आपका calculator है calculator इंजिनियर्स के लिए very important बना calculator के काम नहीं होगा ठीक है टेलीफॉन है चेयर है desk है हर चीज किसी ना किसी material से आपकी बनी हुई है एक बार आप जहां पर ही बैटके lecture देख रहे हो अपने चारों और एक बार नजर घुमाई है आपको अपने आप समझ में आ जाएगा material की importance क्या है जो भी चीज देखोगा किसी material से बनी होगी आपकी देख लिए सारे element जो हमें नए-ने material बनाने बनाते हैं तो क्या करते हैं experiment करते हैं कभी हमें क्या मिलता अर्थ के अंदर से जैसे मिले वह हमारे कोई new material मिला वह हमारा इसमें include कर दिया एगा माल लीजे हमें कोई और material बनाना है जिसमें मेरी मालो क्या हो कि आपकी कारवन की मालो कारवन की भी प्रॉपर्टीज हो आपकी आपकी और भी किसी की प्रॉपर्टीज हो हम क्या करेंगे उनको आपस में क्या कर देंगे मिक्स कर देंगे उन से क्या बनाएंगे ऐलयाईंगे मिक्स करके तो जितने भी अपने यहां देख सथे हो और भी हमें मैं ऊंकि मैं wyक्राइघ को देख देंगे एक इस बात करी कि duy life materials के साथ कैसी है अगर हमारे पास materials की knowledge है और हम materials की knowledge रखते हैं और हमें अपनी आवश्चकता अपनी need के अनुसार कौन सा material select करना चाहिए तो हमारी life कैसी होगी वो आप सभी लोगों ने याँ पर देख लिया अब कुछ हम नज़ा डाल लेते हैं कि हमारी life कैसी होगी अगर हमारे पास materials ही ना होते तो आपको ज़्यादा सूचने की जरूत नहीं है बच्चो बुलकुल भी mind पर stress करने की जरूत नहीं है केवल आज से आप 4,000 से 5,000 साल पहले चले जाओ आज से 4,000 से 5,000 साल पहले चले जाओ आप सभी student ने अपने school level पर history subject पढ़ा होगा ठीक है history subject पढ़ा होगा जहां पर आपने देखा होगा कि पहले stone age आया था फिर आपने देखा कि सर जी हाँ stone age आया था हमारा copper age भी आया बस अभी एक idea ले लो बस ध्यान से सुनते चले जाओ ब्रॉंज एज आया सर जी बुलकुर्ट सही बात कर रहे हो ब्रॉंज एज आया अच्छे चल ठीक बात कर लेता है iron age आया iron के बाद steel आया और आपके चलते चले गए यानि material आप ध्यान से देखोगे आपने बच्पन में history पढ़ा होगा तो आपने देखा होगा कि हर जो भी हमने आपका period देखा उसमें किसी ना किसी material की इंपोर्टेंस रही थी कोई ना कोई material हम जरूर पढ़ते थे कि इस एस में यह material था इस एस में यह material था यानि कि time के साथ human being को material की knowledge होती गई ठीक है अब हम क्या करते है अब material की knowledge होती गई होती गई होती गई आज कि हम कंडिश उसमें आ गए time में हमने देख लिए कि material की knowledge ही नहीं थी तो आप आत्मी आपका कैसे आपका उसकी life कैसी थी वो कैसे जीता था उसका idea ले लिजिए उससे पहले देख लिए आपने पढ़ा होगा क्या करते थे कुछ था रहने के लिए नहीं था पहनने के लिए खाने के लिए कुछ उनको knowledge थी नहीं थी कैसी life जीते थे एक जैसे आपका ऐनीमल, पहले हम यही तो कहते हैं कि हम भी क्या है एक अएनीमल की तरह, पहले जैसे आप जैसे अ surtvent रहते थे, वैसे हमारी नॉलेज न खीर और हमने अपुनें अब अगलागा चीज़्ों को खो जा ठीक है पहली में देखके क्लियर हो गया डूसरी मेंज देख लीजिए पीछे देखिए सबसे पहले उसी देखो छोटे छोटे बच्चे खिलना देखो यह देखो यह इनके चाचा जी है यह इसका भाई है यह चोटा चाचा है ठीक है यह बच्चा है आपका क्या कर रहे है इनको भूख लग रही है इनको लग रही है भूख ठीक है यह आपके क्या है हंगरी है उनको हंगरी है तो भूख लगी तो क्या कर रहे है यह आप पीजा खाते हैं पताहएं पिजा एका बना होता हैं आप लोगों को यद्या होईंजा होते हैं पहले क्या देखते कि हमारे सिर्णेल में क्या रयेकों बीडीन फूंत का लिए अब कोईख णुपा आपका वह सकता है ति कहां फॉल भी होसकता है एनिमल दिख गए जिनको ये मार के खा सकते हैं हंटिंग करते थे तो आपको सारी चिन्हें क्लियर होंगी हां कि मट्रियल्स के बिना भी हम लाइफ पहले जी चुके हैं जो हमारे एंसेस्टर बहुत पहले बहुत पहले कई हजार साल पहले कैसी लाइफ हुआ करती थी कितना इस्टरगल करना पड़ता था आपको अपनी डेली नीट्स को पूरा करने के लिए ठीक है यहां पर देखिए इनको ठंड लग रही है ठीक है मालो यह तो आपकी जो फायर है वो तो बाद में आपकी खोजी हमने क्या पहें रहिए जैकेट्स पहें रहे हैं धंड है चैप्छस बनाई है तो मैं जैसी नेड भी वैसे मैं किसी मते बनी हुई है इंको कि आप report कर सकते हैं आपके शेगे में क् bathroom कर सकते हैं और अपनी सेफिटी भी कर सकते हैं किसी कोई आपका खतरनाग जान वरह कोई आपका नियु नगण कर सकते हैं lightning पर सकते हैं पहले आपकी लाइफ कैसी हुआ करती दिने आगे पर रहने क्लिए क्या होता था आज जैसे घर होते थे जैसे आज हम घर में रहते हैं क्या ऐसी गर होते थे पहले नहीं होते थे गुफा बनाटे थे यह देखिए हैं कि पहले आपकी कहा रहते थे क्यम में मैं रहते थे तह अधस्य हो जाएंगी आप सुनते रहे कि मेंना को बता के साथ हमारी लाइयर कαι sih है और मतीयल के बना हमारी लाइफ कैसी थी वह आपको बता मेरे देख पारे हूंगे कि या सब्सक्रेट अब कर देख डेख पारे हुए उसी से आपको पता चल जा खुली हुई है के में कोई आपका एनिमल भी हो सकता है उन्होंने क्या कर अपने घर बना लग गए तो वुडबी तो एक material है वुडबी क्या है वुडबी तो एक material है जैसे आदमी को लगा कि नहीं हमें आपका इस चीज की जरूरत है इस चीज को मैं यूज कर सकता हूं उसने उस material को यूज किया क्लियर हो गया सभी स्टुडेंट्स को मज़ा आया यहां तक एक समझ में आया कि हाँ क्या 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 हैं आपकी materials की importance क्या है engineering materials क्यों पढ़ना जरूरी है वो भी बताओंगा वी वैसे आपको एक पॉइंट तो समझ में होगा कि हाँ engineering materials पढ़ना जरूरी है अगर मुझे कोई चीज बनानी है या मुझे कोई भी चीज आपकी कोई भी product बनाना है उसके लिए मुझे materials select करना पड़ेगा सर जी और जब materials select करूंगा तो किसी न किसी basis पर तो करूंगा बुलकुल सही है वह basis क्या होगा material की properties उनका आपको आइडिया होना चाहिए और दूसरा अगर आप engineering materials पढ़ रहे हैं आप एक यहां तक मैंने आपको बताया कि materials के साथ हमारी life कैसी है और materials के बिना हमारी life कैसी होती यह सारी चीज़ें आपको clear हो गई होगी यहां तक कोई भी doubt आपको नहीं रहा होगा और एक mind में एक point जरू समझ में आया होगा कि हां कुछ ना कुछ materials की importance तो है हमारे जीवन में हमारी life में materials कुछ ना कुछ importance तो रखते हैं अब जैसा कि मैंने आपको पीछे जो भी अभी तक बताया है वह मैंने यहां पर लिख दिया है इसको मैं आपको short में जल जल जी बता रहता हूं और बाकिया आप क्या कर सकते हैं वीडियो को pause करके यह पढ़ोगे ठीक है historical perspective की बात कर लेते हैं ठीक है history से start करें थोड़ा थोड़ा तो जैसा कि मैंने आपको पीछे बताया था कि जब हम कि जब हम आपका हिस्टी में पढ़ते हैं तो हमने देखा था कि आपका हिस्टी स्टार्ट हो रही थी इस्टोन इस से ठीक है human civilization की जब मैं बात करता हूं तो इस्टोन जाया फिर आपका copper age आया ठीक है माल लीजे तो आपने एक चीज ध्यान से देखी होगी कि हर एज का हर civilization का नाम क्या कर गया है किसी ना किसी material पर दिया गया ध्यान दिया आपका bronze आपने सुना हुआ होगा तो कि किसी ना किसी material पर आपके इनकी naming की गई है यह तो वहीं आपर बात कर रहा है कि अगर हम बात करते हैं human civilization के इंपूर्ट आपकी डैवल्मेंट नहीं कि अभी मैंने जैसे आपको पीछे इमेज दिखाई हैं वहां से ही क्लियर हो गया होगा कैसे-कैसे हम डैवलप किये और कैसे-कैसे मट्रियल समय मिलते हैं और कैसे-कैसे हमारी लाइफ इंप्रूब होती चले गई बुलकुर सर्जी ह मैं बुलकुर समझ में आगया तो इतना समझ में आगया होगा कि human civilization के development के लिए जो materials हैं जो materials हैं वो क्या है काफी जादा important है काफी जादा important है इसलिए क्या होता था पहले जो आपकी civilization होती थी पहले जो civilization होती थी पहले तनी knowledge नहीं थी तो हमने historians नहीं ने क्या किया कि कुछ को क्या कर उस जमाने में जो materials होता था उस उस material के ने न Ai can कैसे कि यह सब सरे शेया था तो इस्टोने जाए आया था वहां पर क्या होती लिए टी इस सब्लस से बर senasi जो भी हुए आपके product जो भी हुए वह आपके यूज किया देते तो उसको क्या नाम दे दिया मठ आपका स्टोर ने दिया ब्रॉन आपका क्या सकते हो कौप आपका इस से पहले copper जाया था फिर iron जेज फिर iron जेज थीक है तो 1200 1000 बीसी कह सकते हो 1000 बीसी से आपका लोग आपको क्या हुदा आयरन आया था आयरन की डिस्कवरी मिल आयरन का पता चला आयरनेज हो गया आपका उसके बाद आपके आते चले मट्रियल्स और उनको ऐसे ऐसे नाम दे दिया गया सभी स्टुडेंट के मैंड में एक डाउट आ रहा होगा कि से ठीक है समझ में आया ह है कि पहले मट्रियल्स जो हमें मिलते चलेगा उनके बेसिस पर हमने नाम दे दिया तो अभी हम जो आपका अभी जो हम एजब प्रिजेंट सिनेरियो में जो है हम अभी जो हमारा टाइम चल ला है कि इसका भी नाम किसी मट्रियल के निम पर रखा गया अगर हम बात करें तो ठीक है यह डाउट आ रहा होगा हम क्लियर कर दूँगा मैं ठीक है आगे क्लियर हो जाएगा तो देखो क्या लिखा हुआ है इस इस जस्टन आप्जरवेशन में इस हमारी लाइफ को भी अफेट किया है हमारी एक्टिविटीज को भी आपका पूरी कहानी क्या सकते हैं इसका इंपोर्टेंस क्या है क्यों पढ़ना जरूरी है इंजिननेरिंग मट्रियल क्या माइन दखता है वह सार चीजिन आमले इसमें बती है तो इसका क्या करना एक कहानी तरह कि यह समझ लिए पिच्चर चल रही है एक कहानी की तरह आपको सुनते चले आना है तो आपका क्या है इसे विलाजिए समने माली आपकी इस्टोने से जहां पर पीपल यूज कर दे थे देखें क्या लिखा है नेच्रल मटेरियल जैसे की स्टोन क्ले इसकें वोड फॉर्दा इस लाइक तो मेक वैपन्स इंस्ट्यूमेंट सेल्टर सेक्स्ट्रा सारी इमेज में आपको पहले दिखा चुका हूं सारी चीज़ें क्लियर हो रहे होंगी बुलूबर टीग बात है पिर दीखें क्या है तो मान लीजिए पहले इस्टोन के आपके वैपन समय जा रहे थे इस्टोन के इंस्ट्यूमेंट बना जा रहे थे या वुड के बना जा रहे थे या किसी और चीज के बना जा रहे थे पुराने उसमें तो मान लीजिए इस्टोन की बना जा रहे थे तो क्या हो गया बहुत हैवी नहीं हो जाएंगे बहुत हैवी हो जाएंगे केरी करना बह स्टार्ट करेंगा ईसने क्या करा पर अपनी स्टार्ट करती जैसे जैसे हमारी एपनी लाइफ को बैटर करने नीड थी हमारी वेटर हो उसी की ढूंति है तो चया мौत किन नए मटियर्स समय किया मिलते चले चले घथा ठीक है तो मैं क्य हो पहले पत्थर था आपका स्टोन इस था मीनarks जमीन खोद गए देखह और रहसमरं वलктको आपको मिला मोटीर्स है उनहें उसे दोया किuben रिफाइन करें धर देखा रहे यह तो कुई न कोई9 मेटल है उन्हें कोपर मिल गें ऑने क्या मिल गया कोफर मिल गया था कोस हो गए सारे आदमी कोपर मिल गया अरे भईया कॉपर मिल गया क्यों मिला क्यों खुस हो गया सबसे पहले इस्टोन यूज करते थे बहुत भारी होता था कॉपर बहुत अलका ठीक है और दूसरी बात आपका डक्टायल भी है मैलियबल भी है आप इससे अलग-अलग सेप्स बना सकते हो ठीक है तो काफी चीजे क्या हब आदमीके में आ गया की इस चीज नहीं है थोड़ी जात चलें थीए थीक है काम दो चलेंद पर थोड़ी इस्टेंद करी घ्राइज कि यह कोई भी और बात माल लिए कि मैं और भी चीज है तो उन्होंने क्या करा mixing कर इसमें कुछ नकुछ मिला दिया जाए तो उन् मिल या फिर भॉंज अब ब्रॉंज की प्रॉपर्टीज उन्हें अच्छी मिल हुआ पूरी उसमें ब्रॉंजी ब्रॉंज होने लगा उसे इसको नाम देदिया प्रॉंज चलो ठीके ब्रौंज से काम चल ला दा ब्रौंज भी की की भी इतनीर इतनीद इतनी खास नहीं थी और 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 आगे आगे चले क्या मिला और मने को डा कहीं पर से मिल मैं मैं प्रचा establishment की यह रूची मैं इससे पहले कैसी लड़ाई होती ही लड़ाएं सब पता है सारी कानी आपको पता है ठीक है काफी लड़कों की iron जैसे अब कर द Git Azureзд को इूज़ किया और आपकी समझ में किया हो था अपका क्या रहूं थीज की माहन करें कि उसको बनाते हैं किसको कॉंचे收看 नह degust हुसक्त ऐसे वादधे करो सब्काइब वाइगे नियुक्त कॉपर्न परते ही मिला सब्सक्रिजब नहीं कुझ करते हैं सोची인을च करें सब्सक्राण सब्सक्राइब व Noussหittel पर बनाइब है ब Melanie तीन लगवाग का वेंकि बना दो सब्सक्राइब पहराइन जब सब्सक्राकरश्ज्ण करेसं टीयल करें score ऑइसन गरेक हैं इंजन सब्सक्राइब क्यों कि हम आइरन से अच्छी प्रॉपर्डी इस्टील में मिल नहीं थी ठीक है जो कि क्या था एक स्ट्रॉंग मटेरियल है जिसने हमें कि देखो क्या लिखा हुआ आई स्ट्रॉंगर मेटेयल डैट गफेव एडमारे वार्स टीक है हम अब जो है बनारे हैं यापिस्टी सब्सक्राइब कर रहा है ब् właściwie यूज कर रहा है किसवा है आपका इस पर अल्हाओ है आपका 2221 व चुका या वंद है काफी ज़्यादा मात्रा में आपका अभी भी है तो इसने लोगों को काफी ज़्यादा मतलब क्या करा किया इंफ्लूइंस किया है तक इस इस नाम को ओदे दिया गया क्या डेमोंक्रीयूंस थैक इनारे वह और में उसमें उसमें करने है वैपन्स बना रहे हैं चलो यह समझ में आ गया अब नेक्स बिग स्टेप का डिस्कवरी ऑफ चीप प्रॉसेस टुमेग देश्टील बना रहे हैं तो इस्टील को बनाने में मालों पहले कोई ना कोई खर्चा आ रहा था कुछ बना रहे थे कोई आपका मैथड यूज कर रहे थे पर बहुत दिक्कत हो रही तो कोई चीप प्रॉसेस बनाने के लिए जो कि हमें पता चल गया 1858 में ठीक है तो 1858 से और क्या सुरू हो गया तो आपका इंडस्ट्राइशन इंडस्री बगारा बनी मशीन बनी आपका मशीनी करण सुरू होने लग गया जैसे में आपको बताता जारू आपको एक तो पार हुए कईसे कईसे पादा चला और कैसे कईसे की नेमिंग की अगी मटियल के बेशफ भर ठीक तो आपको सारी चीपर होती हैं कि हां पोफिज ना कुछ इंपरेंस है पर मटील कुछ ना कुछ नहीं बहुत जादा इंपोरेंस रखते हैं हुमें की लाइफ में अहा प य नमबर उफ दे यूजर से जैसे कि मैंने उपर बताया था लोगों को अफेट किया था यानि कि काफी जाद तर लोग क्या कर रहे थे इन मट्रीयस को यूज कर रहे थे कौन से डेमोटरिक मट्रीयस आपके आई इस्टील बगएरा कॉपर पाउंच जी जो भी थे आपके इनको यूज कर रहे थे तो क्या लेख रहा है थे यह नीड बनी रही है फॉर हुमें के लिए इन मट्रीयस टीक है विच इस्टील गूइंग जो कि क्या है अभी तक आपकी चल रही है अभी भी श्रॉंग है अभी भी हम चाहते हैं अच्छे-च्छे मट्रीयस हमें मिलें और हम उनको क्या कर सकए इंप्रूब कर सकें और अपने कमफर्ट लेवल को बढ़ा सक्य एंब तो इन इडर सक्या इसा नोगा हो गया और आपने कोपरेस बताया अभी हम कि सब्सक्राइब जाए थे जो स्ट्रॉंग हो जैसे यह नहीं अपको पहले सपेस क्राफ्ट दिखाया था और मैंने आपको आई एस इस पर भी दिखाया हमें कैसे मैं चाहिए थे वाँ पर मैं मट्रीयल चाहिए थे जो कि वहां की condition को sustain कर सके हैं मजबूत हों, हलके हों बारी material को ले जाने एक में carry करने में भी दिक्कत दोगी हमें चाहिए हलके हों और मजबूत हों ठीक है best example देता हूँ आपको light and strong material का graphene आपने नाम सुना होगा ठीक है काफी light है और काफी strong material है ठीक है यह graphene आपका invent हो चुका है graphene के वारे में पता चल चुका है आपका ठीक है तो यह आपका material मैंने बता दिया अब जैसे बुला है आपके क्या हो composites हो गए electronic materials हो गए semiconductors AI वाला example दिया था सब semiconductors दो रहा है उसकी processing में materials for space like high temperature ceramics वहाँ की temperature को biomaterials ठीक है तो अभी हम किस age में है अभी हमें space age में यह बस point आपको याद रखते हैं अभी तक मैंने आपको जितना बताया कि कैसे कैसे आपका evolution हुआ materials का कैसे कैसे human beings ने materials आपके कोज निकाले उनकी summary देखो यहां लिकी हुए मुझे कोई भी नीट पूरी करनी है उसको बनाना है material किसी ना किसी material के बनेगी तो material तो मुझे पता होना चाहिए बुलकुल ठीक बात है तो इस्टो ने इस से आपकी वाल हुई ब्रॉंजे जाया आयरे जाया इस्टीले जाया साथ में आपका क्या चल ए आपका साथ में चल राए है बुलकुल सबस्टो बनेगी ऑलous मांक आपको म Стन बुलकुल यस मोसब महरे技 कैज करेसी no किसी material की इंपोटरेंस रहे है और उसी material के basis पर उसको क्या कर दीए कैं मैं मुझे कैं बनाए यूटेंसिल्स बनाए हमने रेलरोट बनाए इंस्ट्यूमेंट्स बनाए इंडस्ट्रिल रिवॉल्ट्स भागे अधर्या था आपको टीक है रोबोट बना रहे हैं तो और गैजिट वरहें आपके फॉन वह नहीं है चितनी वह नहीं है टो अपका सब्सक्राइब कर चले सक लाएं तो एप कुंछा यह बोलोगे अब जो एछ चल लए वह पाज़ है कि आपको चले से के लिए आपको चल लिए कि आप चले हैं इस पेस एज प्लस आपको उगए कि इलेक्ट्रोनिक एज ठी का समझ में आ गया अगर कोई आपसे पूछता है कि अप क्या चल ला है तो आप बोलोगे अब जो एज चल लगी है वह स्पेस एज इन इलेक्ट्रोनिक केज आपकी चल लगी है क्या सभी स्टुडेंट को क्लियर हो गया इंपोर्टेंस अपने आप समझ में आ गई होगी क्या इसका हिस्ट्री इस्टॉरिकल परस्पेक्टिव था यह कैसे मैं आपको पूरा क्नेट करा आपका चार हिजाज से पांच यह साल पहले से स्टार्ट करा और आज कि हम सिर्ट्री में आ गए कि पहले मट्रियल्स क्या तो अगर अच्छा लग रहा है समझ में आ रहा है तो प्लीज क्या करना है आप लाइक करोगे और कमेंट करोगे तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा अगर आपको समझ में आ रहा है लेक्टर अच्छा लग रहा है तो लाइक जरूर करना कमेंट भी करना और नहीं भी समझ में कारा कहीं डौट तो भी आप कमेंट करना ठीक है मुझे अच्छा लगा तो मैं अपना और बैस देने की कोसिज करूंगा ठीक है और साथ मैं आपके आपके जलेगा पाए अभी चलेगा ठीक है इसलिए करना क्योंकि और भी जो इस्टूडेंट है वो भी इन चीज़ों के बारे में जान पाएं वह भी आपके चाहें वह आपके मेकेनिकल इंजिनियर हो चाहें आपका आर्किटेक्टर वाला हो चाहें कोई भी इंजीनियर भी ना हो आपका को नormal पर्सन भी हो तो उसको भी मटेरस के बारे में पता जरूर चले तो आपको क्या करना है可ases की इंपोर्टेंस क्या चले अपको उप्रिकर सुदिकिड कर दी क्या मजहाओ तक अगर अच्छा लगा एतो एक बार कमेंट तो परश्पेंटर्वेंट कीजिए गा भी दे रखा है आपको comment box आपके पास है इंगीनेरिंग मटेरिल्स का time के साथ evolution कैसे हुआ कहानी पूरी पीछे दिखा चुका हूं पूरी पीछे पढ़ा चुका हूं पूरी कहानी आपको सुना चुका हूं बस यहां पर क्या करा है एक ग्राफ में आपको सो कर दिया है फिर देख लीए यहां देखिए आपका y-axis पर क्या रेलेटिव इंपोर्टेंस कि उनके इंपोर्टेंस कितनी है यहां देखिए एक सब्सक्राइब टीक है और से गोल्ड की यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह तक प्याइम प्यर्ट या 21 भी लेक सकते हो ठीक है 22 में आप लेकचर देख रहे हो तह यार 22 लिखलेये झाद जब देख रहे हो तो तो किरा कर गांज है अब यहांच नंबर पर देखिए पहले जमाने में बहुत ज्यादा हुआ करती थी इक है गोल्ड कोपर पहले गोल्ड कोपर आया फिर मैंना आपको अधाया ब्रॉंज आया ब्रॉंज के आइरन आया था इस्टील बनाया अलॉय स्टील बनाए देखिए इम्पोर्टेंज दीरे-धीरे कम होती जा रही है कम होत आपके लेकिन बात में देखिए यहां से आपकी इंपोर्टेंस बढ़ी है यहां से आपकी इंपोर्टेंस बढ़ती चलेगी और यह देखिए फिर आपकी इंपोर्टेंस आपकी फिर इंपोर्टेंस कर रहे हैं तो यहां देख लीजिए आपका पॉलीमर्स हैं पॉलीमर्स बेकलेट आया नायलोन आया एक्स आपके पॉलिस्टर आये ठीक है अब कर पोलिमर्स आ रहे हैं तो यह आपके इनका ग्राफ बना इसका देख लीजिए कंपोजट कंपोजट भी आपके जिसमें आपके जीए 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 आर्प वह गया आपके कैवलार हो गया ठीक है मैटल कि आपका ज्यादा कुछ द्यान नहीं देना केवल आपको बदाना था कि मट्रीयल का एवॉलीशन कैसे हुआ टाइम के साथ वह आप यहाँ पर एक बार स्टेडी कर सकते हो देख सकते हो सभी स्टूनेंट्स को क्लियर हो गया एक है फुरी क्लियर हो गया क्या समझाया क्या था पूरा क्लियर हो गया कि हां कि पहले कैसी दी अव क्या какой-up क्या उक्ति यह ब्यासिपक्र बात कर लेते हैं अब बात कर लेख लेकर आप की Imperate अगर आपके लिए यहां नहीं बनाने हैं तो आपके लिए स्कीन सोट लीजिए हरेक चलाइड का और उनको क्या कर लीजिए एक PDF में convert कर लीजिएगा आपके वाद कुछ ना कुछ material होना चाहिए लास्ट टाइम के पढ़ने के लिए ठीक है अब देखो material साइंस क्या कहा रहा है एस इंजिनिंग material constitute the foundation of बिल्कुल बताया था कि हाँ चाहिए कम अअब की हैं पूरा पीछज यह देखते हैं यह वह मं यह पीना है हाउै है जिसकी जो प्रॉपर्टी जो ऐसा क्यों कर रहा है क्यों कर रहा है क्यों कर रहा है क्यों कर रहा है कुछ ना कुछ तो माइंड में आ रहा होगा हां सर बुलकुल आ रहा है क्योंकि अपनी प्रॉपर्टीज के अकॉडिंग किसके अकॉडिंग मटेल ऐसा बिएव क्यों कर रहा है क्यों क्यों कि उसकीiosa this है वाइदे डिफर इन प्रॉपर्टीज वो इसना कुछ प्रॉपर्टी यहीँ गारी प्नी Bears और मुलकुल करती है वह मैं आपको बताक को ठीक है तो देखिए यह जो कॉस्टेंस से आपके दो हाउ मट्रीज बिहेव लाइक दे डू एंड वाइड डिफरेंट प्रॉपर्टी इसका आंसर हमें कैसे मिला कब हम समझ पाई यह जब हमने क्या पड़ा हम एक्टॉमिक लेविल पर गए जहां हमें अटॉमिक लेवल की आपकी आपकी नॉलेज हुई क्या कर रहा है दिस अनली पॉस्टिक अंडेस्टेंडिंग जिसकी तरू आपका क्वांटम मेकेनिक्स जो हमें अटॉमिक लेविल का ग्यान हुआ कि अच्छा मट्रीयल के अंदर गए हमने मैक्रोस्कॉप लगा के देखा ठीक है चलते चले अनले देख़ा रहा है एक्टम देखा आपको कि कह अपको अदर आपको और भी दिखे आपके पोटरोन देखे जनको नुक्लियोंस को हमने क्या कर रहा है एक्टम की मक्रोस्कोपिक लेवल पर पढ़ना स्टार्ट के जानना स्टार्ट कर तब हमें पता चला कि अच्छा तो आपका क्या है तो आप से कोई भी पूछता है कि में क्या है तो आप सिंपल सा कह सकते हो कि में हम पढ़ते हैं माटेरियल के बारे में उनकी प्रॉपर्टीज के बारे में और उनकी प्रॉपर्टीज है और उनका माटेरियल का जो माइक्रो स्ट्रक्चर है उनकी बीच में क्या रिलेशन है यानि कि क्या है माटेरियल की प्रॉपर्टीज कैसे बदलने हैं कुछ ना कुछ रिलेशन है वह सारी बात हम किस में करते हैं material science में करते हैं तो यहां आप definition लिख सकते हो कि material science क्या है जो कि आपका किसे deals करती है with the study of material and their properties and the relation between the properties and the micro structure of the material यह simple definition होगी आपकी material science की the development of this science allowed the designing materials बुलकुल ठीक बात है इस science ने क्या अगरा नएने materials हम डिजाइन कर पारे हैं इसकी help से और knowledge होती जा रही है हमें materials कर रहे हैं पता चलता जा रहा है नए materials लेकर आ रहा है ठीक है and provided a knowledge base for engineering application जितने भी आपके engineering applications हैं जो भी आप जहां भी यूज कर रहे हो वहां पर इन materials को क्या कर रहे हैं और वहीं क्या बनगे आपका आपको याद कैसे रखना है ठीक है इसलिए numbering नहीं कर रहा मैं आपको बताऊंगो याद कैसे करना है इस्ट्रक्चर प्रॉपर्टीज प्रॉसेसिंग और पर्फॉमेंस सभी स्टुडेंट्स से रिक्वेस्ट है यह चार पॉइंट आप मत बोलना ठीक है पूरा जब भी आपका कोर्स कदम हो material science और इंजिनिंग materials पूरा जब complete हो जाए तो कुछ भी समझ में आया भी हो या ना भी आया हो पर आपको यह हमेसा याद रहने चाहिए कि पूरे material science में सबसे ज्यादा important component है वह आपके क्या क्या है वह आपके है इस्ट्रक्चर है प्रॉपर्टीज है प्रॉसेसिंग है एंड आपका performance है ठीक है आगे चलते हैं इसमें देख लीजिए इंटर रिलेशन बिट्वीन फोर components of the material science यह क्या है आपका structure यहां से start करिए यहां से start करिए processing दूसरे पर आप इसे रखिए structure इंटर रिलेशन देखिए फिर आपका properties अब numbering कर रहा हूं है बस यहां पर numbering कर रहा हूं यहां पर performance इसी आपको उसमें क्या करना है है flowman को याद रखना है इसी फ्लो में आपको क्या करना है याद रखना है क्या कहना चाहरा है वह मैं आपको बताऊंगा केवल आप क्या करें इंटर इसे प्रोसेसिंग है पहले पर फिर structure है फिर properties है फिर performance है सिंपल सा मैं आपको बतायता हूं कि आपको अगर फ्लो चार्ट की अगर बात करना है तो सबसे पहले आपका क्या होगा processing प्रोसेसिंग पर आपका processing पर आप करोगे उस पर depend करता है material का structure पूरे material सायंस में यह तो आपको याद रहना ही जाए processing पर depend करेगा structure और structure पर depend करती है material की properties और properties पर depend करता है material का performance इसलिए मैंने पहले numbering नहीं करी ती यहाँ पर मैंने numbering कर दिया है processing structure थे टीक है कैसा performance चाहिए मेरी कैसी need है उसके साथ से material select करूंगा properties के basis पर properties dependent करेंगी structure पर structure depends करता है कि material बनाया कैसे गया है थीक है simple समझ में आगया है इंटरन रिलेशन आगे चलते हैं इंचीनिर्इंग materials करें भागग है इंचीनिर्इंग material से वही हैं जो हमेंशा ऐसा कब कहा ऐसा किस ने कह दिया है VNo aconteceLane Engineering ऐद्रिरंग में इंजिनीआम्लीकेसं के लिए तो यूज होंगे ही होंगे क्या वहां वहारी देली लाइफ में यूजनी हो रहा है लो इस्टील है इंजिनेरिंग आप्लीकेशन के लिए यूज हो रहा है तो क्या हो डेली लाइफ में यूज नहीं हो रहा आप यूटेंसिल से देख लिए बैस्ट एक्जाम्पल और हो रहा है इसका मतलब क्या है कि एंजीनिरिंग इंजिनिरिंग के फिल्ड में तो यूज हों गई ठीक है बात मानी ठीक है लेकिन हमारी डे टू डे बेसिस में भी उनकी कुछ इंजिनिरिंग में इसलिए नाम क्योंकि जातर हमारे में इसलिए इसलिए कैसे जैसे कि पहले पीछे मैंने पढ़ाया था पहले उनको आफ में इंजिनिरिंग में इसलिए नाम क्यों हो रहे है वो यूज हो रहे है तो उनको क्या नाम दिया चैसी इन में हमारे में पिर सकते हैं कर से नहीं प्रोड़क्ट बना सकते हैं उन मटिर्स की हल्प से क्यों बना रहे हैं क्यों कर रहे हैं सारी चीज़ें सबका जवाब एक ही है मैंने पहले व्यादा था हुमें बींग चाहता है अपना कंफर्ट को बढ़ाना अपनी लाइफ की जो क्वालिटी है उसको कारी चीज़ें हम कर रहे हैं नइने मटिर्स लेकिता रहे हैं उनसे नइने प्रॉड़क्ट बना रहे हैं अपनी लाइफ में घृटी अगर हमें अपनी modern life को अपनी life को improve करना उसकी quality को हमें enhance करना है तो हमें क्या होना चाहिए हमें इन materials की proper study करनी पड़ेगी बहुत जरूरी है अगर materials की ही हमें study नहीं करेंगे नहीं knowledge है कोई भी तो हम कैसे कर पाएंगे कोई material या कोई product हम कैसे बना पाएंगे कोई product बना पाएंगे जब material की knowledge नहीं है वालों आपको कहीं पर steel यूज करना आपने plastic यूज कर लिया क्या वो आपका purpose पूरा कर पाएगा नहीं कर पाएगा तो materials की knowledge होना आपके लिए क्या है जरूरी है in order to exploit all the great characteristics that makes us want a better life clear हो गया सभी student को यहां पर पूरा समरी मिल गए आपको कि material की importance क्या है ठीक है पूरा आपको मिल गया कि material की importance क्या है हमारी life material science भी बताया engineering materials किसी भी student को कोई doubt वैसे कोई doubt आना नहीं चाहिए कि अगर doubt आता है तो मैंने आपको पहले बता दिया है क्या procedure आपको follow करना है comment में लिख देना है clear हो गया सभी student को clear हो गया lecture पसंद आ रहा है तो जरूर क्या करना है like कर देना material science पीछे बता दिया था definition अगर आपको लिखनी है schools में college में तो आप यहां से लिख सकते हैं इसका skill shot ले लिजिए बता चुका हूं वैसे मैं आपको अगर आपको लिखना है तो आपके exam purpose के लिए यहां से आप यह लिख सकते हैं एक बार में read कर देता हूं जिसके आपको आइडिया लग जाए material science material science और materials engineering is an interdisciplinary field involving the properties of matter वही बता है दा पीछे and its application to various areas of science and engineering simple definition है यही लिखके आना है दूसरा point this science investigates the relationship between the structure of the material material के structure में at atomic scales and their macroscopic property क्या structure है क्या property है कैसे structure और properties के बीच में क्या संबंध है क्या relationship है वह सारी चीज़ें हम पढ़ते हैं material science के अंदर यही आपका material engineer या किसी का जो भी काम होता है सबका यही काम है उनकी बीच में relationship को पता करना जिससे कि हमें क्या पता चल जाए हम आपके आगे आने वाल महलुं मुझे कोई चीज़ बनानी है तो सबसे पहले में क्या करूं सबसे पहले मैं क्या करूं research करूं सबसे पहले में research करूं क्या यह मुझे बनाना तो सीधे मैं क्या करूँगा और दस मतेर या है या रखे यह इनके बीच में रिलेशन से पहले से स्टेब्लाइज कर रखी है उन्होंने प्रॉपर्टी और इस्ट्रक्चर में बता दिया कि मैं यह प्रॉपर्टी है तो उसके बाद में क्या करना है कि यह हमारा काम होता है कि वेंडिया अटेंजिड फोकर नंज आज गला चल άλλा है इस नंसेंस पर फोकस क क्या जा रहा रहा है क्या यूज करना क्या पड़ा होगा आपने प्लक्रिक्स इते present a प्लक्री आपको एक नाम बताया दोना है strongest on lightest material है आपका ब्रूसरा आपका इस पेस बनाओगे अभी हम किस से जाते हैं इस पेस क्राफ्ट यूज़ करते हैं वाद में आगे जाके बविस्च में ऐसा हो सकता है कि आपका अर्थ से जैसे आपका lift होती ने आप ग्राउंड फ्लोर से आपके हाईयर फ्लोर पर चल जाते हैं ऐसे आप अर्थ से आप स्पेस में क्या करोगे एक एलिवेटर बना दोगे उनमें कौन सी चीज़े यूज़ होगा तो आपको यहां पर भी आडिया लग गया होगा तो आजकल किस पर अटेंशन आपका ज्यादा नैनो साइंस पर नैनो टेक्नलोजी पर तो मटेरियल साइंस की इंपोर्टनेंस इसलिए और ज्यादा बढ़ गई है साइड़ी चीज़ें क्लियर हो रहे होंगी एक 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 ब आपको से मटेरियल को निकाला ऐपनी इंडस्ट्रि में भर रीफाइयं कर और मटेल बना लिया मटेर को मैं एक्ष्चेट कर दिया कहां पर फैक्ट्री में वो फैक्ट्री क्या करेगी इस मट्रेल को यूज करेगी और जो भी प्रोड़क्ट बनाना है एक्स भाई याड उसको मालो कपड़ा बनाना है या मालो कार बनानी है या मालो आपको कम्प्यूटर्स बनाने है जो भी एक्स भी बनाना है तो फैक्ट्री आपकी क्या करेगी इ कर दो से आएब अपने गर से कएगा बड़ा अच्छा स्मार्ट फॉन निकल के आया है सिज्टा भी है और टिकाऊ भी है बढ़िया स्मार्टफॉन ने चलते वारेरें यहां मार्केट में आ जाएगा उससे क्या कर लाद को यूज़ खरेगा प्रौड़क्ट को यूज करेगा अब प्रौड़क्ट यूज कर रहा उसने बड़िया चलाया doit साल मॉबािल पूरा रिघर कर रोगया लोगह क्या कर हमें अपने environment का भी ध्यान लखना है चलो ठीक है material बना रहे हैं तो हमें अपने environment का भी ध्यान रखना है कि हमारा environment को नुकसान ना हो तो जब भी हम यह material यह product बना रहे हैं तो देखो CO2 भी emitt होगा और भी होगा नुक्स मोगा तो सारी चीजह में क्या होगी। इन चीजों ना होगा हमारे environment पर अशर होगा अब क्या करना है हमें है समझ में आगे प्रोड़क्त की लाइफ साईकल कि किसी भी material की life cycle आपकी क्या होती नीचे देख लिए material creation, product manufacture, product को यूज करा and number of option for the product disposal at the end of the life. क्लियर हो गया सभी student को, भी सर बुलकुल क्लियर हो गया, ये चार component मैंने भी आपको बताये थे, अपकी एक अलग से slide में इसी लग दें, क्योंकि आपको याद रखे, पूरे engineering materials में या material science में ये चार component आपको नहीं भूलने है, इसका skin sort ले लिजिए, या mind में इस picture को set कर पहला processing बताया, दूसरा structure बताया, सर जी आपने तीसरा properties बताया, चौथा बताया performance, यानि की मतलब क्या है, मैं आपको लेकर चलता हूँ 421, 1 से 4 नहीं 421, मान लीजिए आपको कोई product बनाना है, अब आप कोई product बनाओगे तो आप यही तो चाहोगी कि अपना अच्छा और best सरी, यह अपना क्या करे, best performance दे, ठीक है, best performance दे, भाया, reliable हो, ठीक है, strong हो, लंबा चले, यह सारी चीज़ नहीं तो चाहोगे, यह थोड़ना अपने product बनाया, और बनाती है, आपको क्या हुआ, खराब हो गया, टूड़ गया, और वो किसी use का नहीं यह तो नहीं चाहते, हम best performance चाहिए, तो सारी चीज़ें क्या है, माल लिए मुझे कोई भी XYZ product बनाना है, वो depend क्या करेगा, मुझे उसका performance कैसा चाहिए, यह product क्या चाहिए, performance कैसा चाहिए, अब ऐसा engineer, अगर मैं कोई engineer हूँ, यह material scientist हूँ, तो मुझे materials select करना बना है, कुछ ना कुछ मुझे उस product ब अब product का यह performance किस पर depend करता है, product का यह performance depend करता है material की properties पर, ठीक है, अब मुझे यह product बनाना है, मेरे पास X material भी है, Y material भी है, Z material भी है, तो मैं किस का बनाऊ, X का बनाऊ, Y का बनाऊ, Z का बनाऊ, तो मैं क्या देखूँगा, इनकी properties देखूँगा, ठीक है, पहले मैंने performance अच्छा चाहिए, फिल मैं देखूँगा, x की properties क्या है, y की properties क्या है, z की properties क्या है, ठीक है, properties, ठीक है, properties पता चल गई, अगर मैं designing में हूँ, ठीक है, और मुझे designing करने ही तो मेरा काम यही खतम, क्योंकि material की ही प्रोपरटी इस्टट्टरन के बीच का से स्टेबलाज़师 कर रख़ दिया मुझे क्या करना होता हुए यह जो प्रोपरर्टी कि यह किसे पर करने करती है यह एंगसा अगर आपसपलपने नहीं काइंगप्राइब प्रॉपर्टीज के बेसित आमने सेलेट करा और बोल दिया कि वाई वाला जो है वह अच्छा है यहां आपका खाम खतम लेकिन हम क्या है material इंजीनियर्स हैं से राखयो मेरे मैं परफॉयμεंस ठीक रंश किष्ट रॉपर्डी प्रॉपर्टी प्रॉपर्टि किष़़र कर देपेंड करती हैं क्या प्रॉपर्टि किष्ट करती है मैं आपका प्रोस्सिंग माले और से अलिमेंट निकाल के लाया मटेरियल उसको मैं कैसे एक्सेट कर रहा हूं क्या प्रोस्सिंग आपकी टेक्नियूस कर रहा हूं उसको फाइनली डिफाइन करके एक मटेरियल बना रहा हूं तो वह सारी चीजें किसमें आ जाती है प्रोस्सि पर डिपेंड करता है मैं आपको याद रखना है जैसे आपका टाइम आएगा अलग-अलग आपके टॉपिक्स में आपको बताऊंगा कैसे-कैसे वहाँ पर यह आपका कोई भी आपको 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 पूछे कि आपने क्यों स्लेट किया है मट्रीयल तो यह फ्लोचार्ट तो आप उससे बता ही बता सकते हो ख्लियर हो गया आगे चाहिए यह जो मैंने आपको बताया पीछे एक जामपल के तुरू और समझ लेते हैं यहां पर देखिए यह आपक ट्री मटइरियल क्या है forming an operator यहां पर यहां पर यह तोड़ा सा अपको दिखाई आहां पर यह आपको कुछ भी दिखाई नहीं दिरहारा है सभी स्टूडेंट कि सर्ची बात तो सही कह रहे हो मटेरियल एक यहां मेलियम औकसाई है धुक्त देखो यह अलग रिंट यह कि हैं लेकिन अलग अलग प्रॉपइज ऑपड़िच चले जाओ यह बिम लाम शोरा पर सिंगल किस्टल हैं किसका aluminium औक साइड केबल 1 किस्टल मिल नहीं है दूसरा यहां पर आपके अलग अलग किस्टल से बहुत सारे किस्टल मिलेंगे तो माल यह 1,2,3 इनकी भीच में एंडरी इनहीं को क्या बूदका है दिर बंडरी इनको डेंगे बाउंडरी बैभान प्विदी इस मौल किस्टर सल्ट के वह य है केवल इन बाउंडीज की वह ऐसे क्यों हो रहा है देखो यह बाउंडीज बिट्विन इस स्मॉल किस्टल स्केटर पॉर्शन ऑफ दा लाइट रिफ्लेक्टिट फॉम दा प्रिंटेट पेज तो क्या हुआ जो भी इस प्रिंटेट पेसे लाइट आपके आ रही है तो यह जो बाउंडीज की वहाँ है थैजल आपका क्या हुआ प्रॉपर्टीस बंड़ यह ओपेख हो गया लग लगला किश्टल स्ट रहैं है अपके बनी हुए है लेकिन इसमें क्या है कुछ इंपर्फैक्शन है एक से मैं आपको पीछे सलेवस में बताया था युनिट वन में हम cover करेंगे क्या क्या imperfections होते हैं यह सारी चीज़े cover करेंगे मैंने बताया था आपको तो यहां पर क्या हुआ मालो कोई वाइड आगया बीच में कहीं पर आपका कोई एटम गायव हो गया और भी कोई इंपर्फेक्शन आगया एक्सवेजर तो इसकी वैसे क्या हुआ यह आपकी इसकी प्रॉपर्टी चेंज हो गए और यह कम्प्लीटली आपका उप्यक हो गया तो आप सभी स्टुडे कैसे आएं आपकी जैसे मैंने प्रॉसेज किया होगा मट्रीयल को उसकी वैसे आएंगी इंपर्फेक्शन क्यों आए मालो मैंने प्रॉसेजिंग कर रहा हूं उस ताइम को यह आपकी ऐसा हुआ कोई भी आपकी उसके अंदर गैस आ गई लिक्विड में कुशी भी आ गया इस वैसे क्या हुआ एर बबल रह गए और इसके वैसे खाली जगे रह गई तो सारी चीजें किस पर डिपेंड कर रहे हैं प्रॉसेंग पर डिपेंड कर रहा है इस्ट्रक्ट्टर पर डिपेंड करनी है इस उम्मीद करता हूं आपको पूरा क्लियर हो गया होगा जो मैंने वैसे तो आप सभी स्टुरेंट को अब तक क्लियर हो गया होगा क्या इंपोर्टेंस है क्यों पढ़ना चाहिए यह भी क्लियर हो गया हो क्यों पूरी कहानी में आपको बता चुका हूं फिर भी क्या पॉइंट्स लिखे हूँ है वह एक बार जल्दी जल्दी देख लेते हैं कोई संटिष एंगिनेन वह आपका चाहे वह मेकानिकल हो सेबल हो की मिंकल हो कोई प्रॉबल्म में आपको ब्रॉंब सलेकंगे suscept करना पड़ा है यह सिल्द करना ही करना पढ़ता है कोई प्रॉब्ल्म में अपने से जड़ा हूँः प्लीकेशन की एककोर निस kन ये करेंग यहाँ पर देख लिए आपको solar panel बनाने है यूज करोगा कुछ ना को semiconductors semiconductors की बनते हैं आपके तो वही है आप किसी भी problem में जाओगा तो आपको material select करना पड़ेगा आप यह depend नहीं करता कि आप किस fields हैं और कोई मैं यह भी कहूं कि इंजिनिर्स की ही बात करूं नहीं नॉर्मल कोई भी आपका परसन है वह भी अगर कोई भी चीज बनाएगा अपने घर पर भी बनाना चाहिए तो कुछ ना किस material का selection उसी भी करना पड़ेगा कि मैं किस चीज की बनाओ कोई विऊ एकस वई जड कोई भी उठीक है तो यह समझरें आ गया होगा कि अगर हम designing problem में involved है तो हमको material का selection करना ही करना पड़ेगा और यह material का selection कैसे करूंगा मैं सब्सक्राइब करोंगा निकार करोंगा बस वह वह फ्लोचार्ट याद रखो वह वो चार्ट में आपको नहीं है काहा आपको कैसे को सोचना है जोगा पहुन जाओ सिधिए वही शिंपल परफॉन्स प्रॉपर्टी मुद्डिल का सिलेक्षिण कैसे होगा अब जैसे एक्जामपल देरा जैसे जासा कि मैंने आपको बताया कि जो material scientist और material engineer जो specific होते हैं उनका केवल एक ही काम होता है उनका केवल एक ही काम है कि material की जो properties है और जो structure है उनके बीच में क्या relationship है ठीक है अलग-अलग material लिए और अलग-अलग उन्होंने क्या गड़ा अब कोई mechanical engineer रहा है दोड़ता हुआ और उसे बोला गया कि जल्दी से आपको क्या बनाना है जो कि आपको किस ने बना के दिया है यहां पर इसे डेरों बहुत सारे क्या मिलने है इनके basis पर क्या करेगा अपना material select कर लेगा और फाइनली गेर बना लेगा समझ में आ गया बुलकुल आ गया आपकी सारी की सारी जो आपका हार्ट वर्क है या में को महनत है वह आपका पूरा पानी में मिल जागा पूरा खराब हो जागा अगर आपने एक वार गलत इंजिनेरिंग मटियूर्स पढ़ना पड़ेगा उसकी आपको नौलेज होनी चाहिए अगर आपको नहीं नहीं है तो आप मटियूर्स लेक्ट नहीं कर पाओगे गलत मटियूर्स करने के बाद आप क्या करोगे अपना प्रोड़क्ट खराब कर बैट होगे तो समझ में आ इसे पर आपकी सारी कहानी चलती है इसे तो बूलना ही नहीं है पूरा मटियल स्लेक्शन आपका उनकी प्रोपर्टी और स्ट्रक्टर के बेसिस पर पहले बताया थे स्ट्रक्टर प्रोसेशिंग वहीं आप लेग दिया है ठीक है पर्फॉमेंस और यह देखिए करेक्टरा रिख वही कानी लिखी हुई है कि इनके बेसिस पर हम क्या करेंगे अपना अच्छा मटियल आपका क्या करेंगे स्लेक्ट करेंगे देखे क्या लिखा हुआ है देखे पढ़िए तब मोर प्रोफिशियंट एंड कॉंफिडेंट ही और सी महलब जो भी इंजीनियर है ठीक है विल बीन मेकिंग जोडीश मटेरियल चॉइज बेस ओन दीज क्राइडिया ठीक है आपको नॉलेज होगी स्ट्रक्चर की प्रोपुटी की कहां कैसे बनाई क्या प्रोपुटी मटेल की पूतै casi आप अच्छे ज़ें ले पाऊंगे और टियूं ले पाऊंगे तो उतना ही अच्छा मiclesट कर दो इतने स्प्रोट्रक्च बना पता दि तो आपका क्या लेग को भी अर जआ पर आप काम कर कोई बच्चा पूछना ज physically क्यों कर रहा है कि क्यों कर रहे है इसे मुझे क्या करना है इंप्रूब करना है कोई मुझे पोचता है में होंगा सारी कहानी इसके चलिए कि मुझे अपनी quality of life improve करनी है क्लियर हो गया क्लासिफिकेशन की मटेल का क्लासिफिकेशन कैसे किया इसका आप इसके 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 ले लिए और अपने क्लासिफिकेशन के यूनिट करेंगे क्योंकि मैंने आपको पहली बताया कि यह केवल इंट्रोड़क्री लेक्चर है जिसमें मुझे आपको बताना था कि क्यों पढ़ना है इसके हमारी लाइफ में ठीक है और जो मटेल्स हैं उनका सेलेक्शन कैसे किया जाएगा किन किन चीज़ों पर डिपेंड करेंगा तो यह सारी चीज़ों बतानी थी जो कि आपका क्या है यह लेक्चर एक बेस बनेगा यह आपको याद रहना चाहिए छोटी-छोटी बेसिक्स बात हैं जो कि आपका क्या बनेगा मटेयल साइंस का इंजिनिंग मटेयल सब्जेट का कोर्स का बेस बनेगा ठीक है तो क्लासिफिक इसनों मटेयल की बात कर लेते हैं अगर मैं जनरली बात करना हूं तो देखिए प्रस भी आपका क्लासिफाई किया गया है आपका एक है में टल्स अलोइस यहाँ देख लीजे में अलोइस सरामिक्स और गलासे यह ऑर्गैनिक बाताएं बताने की जड़ून होती है और सबस्याद इंपिन अलोई अलोई था मोस्टी आपके यूज होई रहे हैं इसकोई लिए single material में used कर रहा हूं आजकल कहीं use नहीं हो जाएंगे चीज आосकी जोते कुण हो जाएंगी फçon लीट से ďिकडल हो जाता प्रिट है में इंफोर्मिसन मिलती है सब यही से पता चल जाता है क्यों जरूर बाब यह उनिट तू में ही बताऊंगा मैं आपको ठीक है यह समझ में आ गया सिरामिक्स हो गए ग्लासिस हो गए और नॉन मेटलिक अनॉर्गनिक सबस्टेंशेंज हैं विचार जो की बिटल होते हैं एक तरीके के इंसुलेटर्स ही है बहुत से अच्छे में मन में डाउट आ रहागा इंसुलेटर्स और डालेक्टर्स के बीचिए फिर डिफ्रेंस किया है तो सारह मैंने लेक्टर्स और यूनिट फोर के तो मैंने डाल रखें ठीक है कुछ टॉपिक्स बचे हैं वह मैं आपके कवर कर दूँगा ठीक है तो फिर हो गया सबी इस दोंगो क्लासिफिकेशंस बताये थे मैटल्स अंड अलोई सिरामिक इंड ग्लासे और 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 इंग पॉल्यम्पल देख लीजिए स्टील अलुमिनियम कॉपर सिल्वर गोल्ड शुपर लॉइस बोरो इसमें सेरामिक्स मैं एंजी और ये सिलिकन जर्मीनियम गेलियम और इंफॉर्च इस्टील क्या बनेगी आपकी इन दोनों को मिला के भी मुझे क्या करना है मेरों को जुरूत पड़ी मेटल की प्रॉपर्टी मिल जाएं और सेरामिक और ग्लास वाली कुछ प्रॉपर्टी विच यह मैंने कहा करा इनको आपस म थे मिला दिया क्या मने सिलिकन जर्मीनियम गेलियम और रिनफॉर्च इस्टील आपकी बनेगी रिनफॉर्च स्टील बहुत प्लास्टिक्स ने ख़ले हैं अपनी निड़ी के मत्या बनाता चला जा रहा हुं बस इतना आप में मुझे जयसी जरूत पड़ रही है जैसी प् निक्या मैं अपना चले जा रहा हूं और उनसे मटेश को बनाकर अपने बना यह रहा हूं को मुझे अपना कमफर्ड लेवर करना है कि हमें यूज करने ठीक प्रोपर्टीज अच्छी मिल रही है अगर में ग्लास की प्रोपर्टीज भी चाहिए और यहां देख सकते हैं हमारा क्या बनेगा ग्लास फाइबर रिंपोस्ट प्लास्टिक तो तीन मेजर ग्रूप्स थे उनको मिलाकर हम काफी सारे क्या कर सकते हैं जो अभी मैंने आपको तीन classification बतायते उनको identify आप कीजिए और उनको comment में लिख दीजिए गा पर देखना है आपको identify कर बताना है metal है organic polymer है insulator है डाइल अगलाब क्या है आपको यह देखकर बताना है और comment box में लिखना है ऐसा homework समझ लीजिए दूसरे निमबर का भी ले लीजिए बताना है क्या है यह पर नमबर का भी ले लीजिए क्या चीज़ है आपके कौन से classification के अंटर आएंगे आपके आपके जो materials हैं वह आपको comment box में लिखकर बताना है ठीक है अब कुछ आपके रहते हैं तो आपके ब्लोड classification था कि अगर हम सिंपल लेवल पर क्लासिफाइए करें तो क्या होते हैं तो आपके आज की जो उसमें हम सेनेरियो की बात करने तो advanced materials आएं आपके जो की काफी ज़्यादा आपके यूज हो रहे हैं ठीक है यह materials कौन से होते है है advanced material यह material वो होते हैं जो कि आपके high technologies में use कि जा रहे है जैसे कि आपके ऐसे भी होते हैं कि जो आपके क्या करना है अपनी surrounding की conditions को surrounding की उनकी जो condition है उनके according बिएव करते हैं बताओ material आपकी surrounding के conditions को देखकर behave कर रहा है ठीक है advanced material में ही आएगा अच्छा खासा material है ठीक है तो यह मेहंगे तो होंगे ही होंगे एडवांस में क्या क्या आगे एग्जामपल सेमी कंडुक्टर बायो मट्रियल्स ठीक है smart मट्रियल्स नैनो मट्रियल्स एक्षेक्टर एक्जामपल सारे आपको बता चगो नैनो मट्रियल्स का भी माठीश अभी मैं आपको image दिखा दूंगा आपको मज़ा आजाएगा ठ आपको मज़ा आयागा semi-conductor materials क्या है ठीक है तो बताने की जरूद नहीं है क्यों समझ लीजिए semi-conductor क्या होते हैं यह वह material होते हैं जिनकी प्रॉपर्टी आपकी metals और insulator के बीच में होती है ठीक है इतना समझे लीजिए के बाद ठीक है वह semi-conductor materials है आपके रईस्टर हुए चिप हुए डायोड हुए टांजिस्टर हुए समय क्या यूज हो रहे हैं समय आपके semi-conducting materials यूज हो रहे हैं अगर बनाकर डालते हैं वह डालते हैं क्योंकि वह isymantealецf इतना होता है कि अगर Barcelo हमारे budget of हमारी बॉडिक यूज है तो हमारी बॉडिक के इंडर तो हमारी मत बॉड़ायव को मिया और कर जाता है एदना toxic नहीं होगा दीक है इन नहीं होता हमारी बॉडिक के लिए ईंडायोमот उल्स LGBTQ我们 का उंग फिल्ड में देखिए क्या लिखा हुआ है यह किसमें आपके इंप्लांट किया है हुमेन बॉड़ी में तू रिप्लेज डिजीज और डेमेज कोई भी हमारा बॉडी पार डिजीज होगा है या खराब हो चुका है तो उनको रिप्लेज करने के लिए हम क्या करते हैं को यूज करते हैं हाँ पर आप देख सकते हो कुछ आपके देखाए गए हैं ठीक है इस मट्रीज मस्ट पूरा हो जाए कि जो हमारा बॉडी पार डेमेज है उसका हमारी जरुद भी पूरी हो जाए ठीक है तो उसके लिए हमने क्या निकाला ऐसी नीड आई तो हमने क्या ब सब्सक्राइब करते हैं इनका कॉंबीनेशन हो सकता है कुछ ना को सब्सक्राइब क्या करें लिए समझ में आ गया बुलकुल आ गया स्मार्ट मटियर्स बहुत उस्यार होते हैं बहुत उस्यार होते हैं बहुत इंटेलिजेंट होते हैं आपके तो सब्सक्राइब करते हैं तो क्या है स्मार्ट में अगर कुछ चेंज हो रहा है तो वह उसको क्या कर लेते हैं सेंस कर लेते हैं काफी स्मार्ट है अपने सराउंडिंग में कुछ भी बदलाव हुआ तो इन्होंने सेल्स करा और उसके अकॉर्डिंग क्या कर दिया रिस्पोंस कर दिया तो इसलिए इनको क्या बोला गया इस्मार्ट मटियल बोला गया एंडें रिस्पॉंड टू इस चेंज इन प्रीडिटर्माइन मैनर म का कुछ आट करते हैं अपका टो कि जैसाट हृत है लिए प्रीटर्माइन में प्रीटेमियर करकिया नी आपके क्या है material with any external dimension in the nano scale having internal structure और the surface निए आप ये कहलो कि जिनका आपका कोई भी dimension आपका क्या हो इस रेंज में हो वो आपके क्या होंगा नेनो materials आपके categories में आते हैं यहां पर मैंने example लगा रखे हैं एक example मैंने carbon nanotubes का आपको दिया भी था देखो carbon nanotubes और यह कहां पर इस पेस एलिवेटर के जो concept आपके आ रहे हैं वहां पर आपके इनके यूज किया जाएगा carbon nanotubes के strong भी होते हैं light in weight भी होते हैं nanomaterials तो इनका यूज काफी वानब काफी ज़्यादा है और इसलिए materials पर focus और बढ़ गया इंजिनिनियर्स का यहां पर आपको एक आंट का साइज दिखाया गया है ठीक है आंट का साइज आपको पता है यहां पर आपको dust mite जो कि आपको दिखाया जो आपका धूल मिट्टी का जो आपका कीड़ा होता है वह आपको यहां पर दिखाया गया देखिए आंट के यह यह आंट है आंट के कंपेरिजन में यहां देखो यह है dust mite कितना चोटा है ठीक है यहां पर आप human being और खड़ा कर लो में यहां पर human hair की थिकणे जो है वह क्या है आपकी इससे बहुत कम है अब सब्सक्राइब भी clones आपको थे होटे उनका साइज दिखाया यहनि अगर भी आपके क्या होते हैं अगर मैं से नीचे गए आपको मिल जाएगा यह देखिये यहां से नीचे गरम जाते हैं तो आपको आने लग गया यहां प गई इसका जो साइज है वो आपका टू से ट्वेल्व नैनो मीटर होता है तो आप समझ सकते हो तो नैनो मीटर नैनो का अलब कितना चोटा साइज हो गया ठीक है तो यहां आपका कारवन ट्यूब का डायमीटर होता है अप समझाओ कितना कम डायमीटर है कि आपको एक फील आ जाएं क्योंकि सब्जेट को फील करते हुए पढ़ोगे तो आपको मजा आएगा और आपको सम होगा आपको लगा कि हमैं पढ़ोगे समझना चाहिए तो सब्जेट को लिए सब्जेक को हमें साथ को पढ़ना है तो यहां पर समझम आगे आपको बताया है मेंति में दिखा को फेiamoậ पार आपका हमें रिप्लेस करना होता है जो डेमेज हो चुका होता है तो महाँ पर ब्रेसिस हो गए यह भी आपने देखा होगा डेली लाइफ के एक जांपल है सारे हैं यह देख लीजिए कैफिटर्स एंड इस्टेंट्स हो गए आपके फिंगर जॉइंट इंप्लांट्स हो गय है तो आप देख लीजिए आप देख लीजिए कितना एड्वांस्मेंट हो रहा है अगर किसी आदमी का हर्ट फिल हो यादा है काम करना नहीं बना तो हम उसको कुछ दिन और बेसिस अपार्ट इसको हम जिन्दा रख सकते हैं ठीक है हीरिंग एट्स हो गए आपके सुनने कि विल आया मज़ा आया सब्चेक्ट पढ़ने में समझ में आ रहा है पूरा यह लेक्चर आपका पूरद समय महरे थी आपको इसकी संय स्थिक्ट बोचैंक। ये सारा पुरा पूरा पूरा ओकछर लेक्फर सहीं को समझ में आगया होगा वैंसे हैं इंजिनिंग म्टीर्स कि हम बात करें इंपोरेंस है हमाहें में कहाँ कहाँ कहां कैसे यूज्च हो रहा है वो सारे मैंने आपको A2-Z सारे एक्जम्ब पर दिखा दिये तिक है किसमार्ट माटियल्सक्राइब मैंने बताया था देख लीज़े कहां कहां आपके फोटो क्रॉमेक टोली मॉख्स माइक्रो मैं आपको बताऊंगा यह हमारे स्लेबस में है ठीक है कैसे काम करता है थर्मोक्रो में क्वांटम टनलिंग हो गया से अपके ठीक है कि अपनी सेप को बाद में रिगेंड कर लेना है ज्यादा उसमें कुछ नहीं है केवल आपको बताने के लिए लगाया गया काफी प्रफॉर्म करें तो कुछ ना कुछ हमें चेंज करना पड़ेगा बदलने पड़ेंगे नहीं मतियर्स लाने पड़ेंगे तो इनी चीजों ने क्या करा है डिमांड बढ़ा दिये किसकी मतियर्स की डिमांड और ज्यादा बढ़ा दिये क्यों कि हमें क्या करना है जो भी चल ठीक है हमारे पास टेक्नलोजी है अभी ठीक है अभी माल लीजे वह 80% एफिसेंसी पर काम कर रहे है तो हम चाहेंगे कि 90 देख तो पहुंचे तो हमें क्या करना उनके पर्फोर्मेंस को बैटर करना है उसके लिए मुझे और मेटियल्स की खोज करनी पड़ेगी और मेटियल्स की स्टडी करनी पड़ेगी तो इन्वायर्मेंड फ्रेंट्ली हो अ остrip later में लिए स्टेचल अपने इन्वायर्मेंट का अपने नेचर का ख्याल जरूर रखना है यह नहीं है कि मटेयल में बस मटेयल को खोजने में उनसे प्रोटर्ट बनाने में अंदा हो गया और मैं अपने नेचर को अपने एंवार्मेंट को खड़ाब करता जा रहा हूं काफी सारे कन्वेंशन लोज बन चूके हैं कि हमें मटेय अपने अपने आपने 90 को क्या करना है बचाना है घिंड होतना कुछ टिपकल नीट्स क्या है वो यहां दे रखी है जैसे कि क्या नीट है मालों अभी इंजन एफिसेंस से हमें बढ़ानी है हाई टेंपरिचर पर की इंजन अच्छा काम कर चाहिए तो उसके लिए में क्या चाहिए होगा हाई टेंपरिचर इस्ट्रक्ट्ट्रल मटिर्स च अब नुक्लियर हमें एनरजी यूज करने है उनकी वेस्ट भी तो काफी टॉक्सिक होते हैं कैसे उनकी डंपिंग कर आई कहां पर उनको रखा जाए ठीक है तो सारी चीज़ें हमें ध्यान में रखनी है यह सारी चीज़ें हमें इनकी नीड है है पर सोनेक फ्लैट्स की रि मजब क्या क्या नीड करना है क्या क्या चीज़ें पर काम चल रहा है ऑप्तिकल कम्वनिकेशन जो कि आपकी लाइट को नेगलिजिवली एब्जॉर्ब करें ठीक है तो आपकी विंडोज हैं वह आपकी ऐसे मट्रील की बनाई जाए जो कि आपकी अनब्रेक्वल हो या को इ जंग वगराना लगे डिस्टोइन हो रस्टिंग वगराना हो और स्ट्रॉंग भी हो तो इस सारी चीज़ें हैं जो कि आज के मॉडर्न मट्रील को चाहिए और भी बहुत साथ हैं यह केवल आपको केवल एक आइडिया देने के लिए यहां पर लिग दिया गया था क्या सभ करना जरूरी है और ऐसा नहीं कि केवल इलेक्रिकल इंजिनियर्स को या से हर कोई भी आदमी हो नॉर्मल परसन भी होगा उसको भी मट्रीयल की नॉलेज होनी चाहिए ठीक है यहां पर हमारा क्या है आज का लेक्टर आपका जो है वो कंप्लीट हो जाता है नेक्स लेक्टर अगले लेक्टर में अगर किसी भी स्ट्ट्रंट को आज की लेक्चन में कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स कर दीजिए कमेंट में कर दीजिएगा मेल आईडी मैंने आपको देजी थी स्टार्टिंग में महाँ पर लिख सकते हैं और अगर आपको अच्छा लगा हो पसंद आया हो लेक्चर तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा जिससे कि क्या होगा मुझे मोटिवेशन मिलेगा अगर आप like करोगे तो क्या होगा मैं अपना और अच्छा देने की और अच्छा content देने की कोशिस करूँगा मुझे motivation मिलेगा और साथ में क्या करना है आपको share करना है जिससे की और लोगों को भी जो आपके other जो बले ही engineers हो या ना हो other people जो भी है वो भी engineering materials के बारे में समझ पाएं और उन तक भी information पहुंचे कि हां engineering materials कितना important है engineering materials का मतलब यह नहीं मैंने बताया था कि किवल engineering field में जो normal day to day life में भी use किया आता है और अगर आप new है channel पर अगर आप पहली बार आए है channel पर तो आपको क्या करना है channel को subscribe जरूर करना ठीक है और subscribe कर दिया है तो bell icon तो जरूर दबा देना उसमें क्या जा रहा है कुछ नहीं जा रहा क्योंकि एक subscription आप करोगे तो उससे मेरा motivation 10 times बढ़ जाएगा और मुझे motivation मिलेगा तो मैं आपके पास अलग-अलग subject पहले मैं आपका यह complete करूँगा और आपके लिए ऐसी अच्छे-च्छे lectures लाता रहूँगा तो आपको क्या करना है यह तो आपको हर lecture में करना ही करना है इसे तो आप याद रखिएगा कोई डाउट आता है सबसे पहले डाउट की बात comment, like, share and subscribe और bell icon आप दबा दीजिएगा तो अगर आपको पसंद आया है तो please like जरूर कीजिएगा तो thank you student यहाँ पर हमारा क्या है पहला lecture जो introductory lecture था वो complete होता है अगर आपको अच्छा लगा है बहुत अच्छी बात है नहीं अच्छा लगा तो मैं अगली वीडियो में और अच्छे से आपको समझाने की कोसिस करूँगा ठीक है तो जब तक आप यह lecture देखिए आपके लिए जल्द ही मैं आपको lecture 1 लेकर आउंगा unit 1 का और आपको atomic bonding बढ़ाऊंगा thank you students